तो बात करेंगे बृहस्पति, मंगल और Rahu का कंजक्शन यदि आपके लगन चार्ट में किसी भी भाव में बन रहा हो तो इस कंजक्शन को आप कैसे देखते हैं, कैसे प्लान कर सकते हैं, आपके रिलेशनशिप, आपके करियर पर क्या-क्या असर पड़ेगा। देखिए, Rahu जब भी इन दोनों के साथ स्थित हो तो वैसे भी Rahu गुरु के साथ मिलकर यहाँ पर गुरु चांडाल योग का निर्माण करेंगे और मंगल के साथ अंगारक योग का निर्माण करेंगे। और आपको ऑलरेडी ये सब पता है कि Rahu जो है वो यहाँ पे मंगल और गुरु दोनों से रिलेटेड जो क्वालिटीज़ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा मल्टीप्लाई करेंगे, उनको काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करेंगे। ऐसे में जातक में नॉलेज गेन करने की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जातक एक बहुत अच्छा विद्वान बन सकता है, इवन वो बहुत अच्छा कर सकता है किसी के लिए भी। तो जातक दूसरों के लिए हमेशा सहायक होगा। लेकिन मंगल यहाँ आ जाने की वजह से कभी-कभी बहुत ज़्यादा एक्शन ओरिएंटेड भी जातक बन जाता है। जब वो किसी भी विचारधारा या किसी भी बात के खिलाफ हो सकता है, किसी भी पर्टिकुलर रीति रिवाज के खिलाफ हो सकता है। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो ऐसे जातक अपनी बात सामने लाने में या अपने आप को रिप्रेजेंट करने में कभी भी संकोच नहीं करते, और ये चाहे विरोध कर रहे हैं चाहे किसी बात का समर्थन कर रहे हैं, ये बिल्कुल खुलकर सामने आने वाले होते हैं। अक्सर ये कुछ ऐसी टिप्पणियां भी कर देते हैं जिनसे कुछ हद तक विवाद खड़ा हो सकता है या वो टिप्पणियां काफ़ी ज़्यादा चर्चित हो सकती हैं बाद में आगे चलकर। तो ये कंजक्शन नॉर्मली अगर आप देखेंगे तो काफ़ी हद तक अच्छा प्रभाव भी देता है और कुछ नकारात्मक प्रभाव भी जरूर देगा। अब इस कंजक्शन में आपको ये देखना पड़ेगा कि यहाँ Rahu कितना ज़्यादा मजबूत है। जितना ज़्यादा Rahu यहाँ मजबूत होगा उतना ही ज़्यादा मंगल और Jupiter से रिलेटेड जो क्वालिटीज़ हैं वो आपके अंदर इन्हेंस होंगी और वो मल्टीप्लाई होंगे। इस वजह से यहाँ पर जातक पढ़ने में, कुछ नया सीखने में बहुत ज़्यादा अच्छा हो सकता है। इवन जातक है वो बायोलॉजी से रिलेटेड कोई काम करता हुआ या वो बायोलॉजिकल जो चीज़ें हैं उनके प्रति नॉर्मली आकर्षित हो सकता है कभी-कभी। इस प्रकार का जातक अक्सर हथियारों से रिलेटेड या कुछ ऐसा ज्ञान भी रखेगा, तो जातक काफ़ी मल्टी टैलेंटेड होगा। बट ऐसे केस में कभी-कभी जातक जब निर्णय लेगा, जब कोई प्लान करेगा तो वो बिना सोचे समझे बहुत जल्दी जल्दी प्लान करेगा या वो इवन कोई प्रॉपर प्लानिंग करे बिना आगे बढ़ जाएगा। इस वजह से जातक को कुछ हद तक नुकसान भी हो सकता है। ये कंजक्शन आपको या तो सडनली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देगा या काफ़ी ज़्यादा आपको ऐसी स्थिति देगा जहाँ पर आप बहुत स्ट्रगल में फंस जाएंगे, बहुत ज़्यादा समस्या में फंस जाएंगे। यहाँ Jupiter का अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। Jupiter अगर यहाँ अच्छी स्थिति में नहीं है तो निश्चित रूप से आप अपने ज्ञान का, अपनी क्वालिटीज़ का बेहतर से बेहतर उपयोग नहीं कर पाएंगे और फिर आपको नया नॉलेज गेन करने, नई इंफॉर्मेशन गेन करने या कुछ भी नया हासिल करने में काफ़ी प्रॉब्लम होगा। तो Jupiter का अच्छा प्रभाव बहुत ही जरूरी है। उसके बाद अगर हम देखें तो मंगल जो है वो बृहस्पति के मित्र ही हैं। अगर मंगल लगभग अच्छी स्थिति में हो तो भी ऐसा हो सकता है कि Jupiter अच्छा प्रभाव दे रहे हो, लेकिन यहाँ पर आपको ये देखना पड़ेगा ये कंजक्शन आपके कौन से भाव में है। जिस भाव में ये कंजक्शन है उस भाव से जुड़े हुए रिश्तों के लिए ये कंजक्शन काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है। इवन आपका जो एक्सपेक्टेशन है सामने वाले से वो बहुत अधिक हो सकता है।
इस कंजक्शन की वजह से जातक आध्यात्मिक जीवन भी काफ़ी तेज़ी से जी सकता है या वो आध्यात्मिक लाइफ की तरफ भी काफ़ी तेज़ी से अग्रसर हो सकता है। तो ये कंजक्शन नॉर्मली मेटरलिस्टिक की तुलना में ज़्यादातर आपको आध्यात्मिक लाइफ देने के लिए जाना जाएगा। इस कंजक्शन में अब आप ये देखें कि क्या यहाँ पे बृहस्पति रेट्रो स्थिति में है। यदि यहाँ बृहस्पति रेट्रो हो गए हैं तो Rahu का प्रभाव काफ़ी स्ट्रांगली बृहस्पति पर पड़ेगा, फिर उस केस में आपके लिए डिसीजन लेना उतना ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा कभी-कभी। साथ ही यहाँ मंगल के रूप में आक्रामकता काफ़ी ज़्यादा है, ये आक्रामकता आपको काफ़ी परेशान कर सकती है जब Jupiter का प्रभाव अच्छा ना हो, शुभ ना हो तो। तो इस कंजक्शन को आपको ये देखना है, पर्टिकुलर जिस भाव में ये कंजक्शन बन रहा है उस भाव के स्वामी के साथ इन तीनों के संबंध कैसे हैं, साथ-साथ में वो भाव कौन सा है, क्योंकि पर्टिकुलर भाव के हिसाब से भी यहाँ आपको चेक करना पड़ेगा। साथ में ये कंजक्शन में आप ये देखें कि बृहस्पति और मंगल आपके चार्ट में कौन-कौन से भावों को दर्शा रहे हैं, कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं, उन भावों से जुड़े हुए जो रिजल्ट हैं वो प्राप्त करने में आपको काफ़ी आसानी रहेगी। लेकिन एक लिमिट के बाद यदि आप ज़्यादा लालच करेंगे, यदि आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को मल्टीप्लाई करने को देखेंगे तो ये आपको काफ़ी परेशानी दे सकता है। तो नॉर्मली ये कंजक्शन आपके लिए जीवन में जितनी ज़्यादा शुभता ला सकता है उतनी ही ज़्यादा कभी-कभी अशुभता भी ला सकता है आपके जीवन में, और रिश्तों को लेकर नॉर्मली ये कंजक्शन आपको काफ़ी परेशान कर सकता है। तो ये सब आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी ये कंजक्शन आपके चार्ट में किसी भी भाव में बन रहा हो।